Hello everyone, this is my YouTube channel School English और आज हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे chapter three playing with numbers part thirteen. इससे पहले मैंने पार्ट वन से स्टार्ट किया है, तुम लोग अगर चाहो तो पार्ट वन से भी स्टार्ट कर सकते हो, उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, वहाँ से देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। 3.7 प्राइम फैक्टराइजेशन। यहाँ पे हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन सीखेंगे, ठीक है। When a number is expressed as a product of its factors, जब हम लोग एक नंबर को देखते हैं उसके जो फैक्टर्स है उनके मल्टीप्लिकेशन के हिसाब में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे 24 है, ठीक है, 24 एक नंबर है, उसका फैक्टर्स होगा 2 मल्टीप्लाई 12, दोनों का जो प्रोडक्ट है ऐसे करके हम लोग देखते हैं जब, ठीक है, we say that the number has been factorised, तब हम लोग बोलते हैं कि ये नंबर को फैक्टराइज्ड किया गया है, ठीक है। Thus when we write 24 equal to 3 multiply 8, ऐसे ही जब हम लोग लिखते हैं 24 equal to 3 multiply 8, we say that 24 has been factorised, तो हम लोग बोलते हैं कि 24 यहाँ पे फैक्टराइज्ड किया गया है, ठीक है। This is one of the factorisation of 24, ये एक फैक्टराइजेशन है 24 के, 24 के और भी ज़्यादा फैक्टराइजेशन होता है, ठीक है। द अदर्स आर, इसके अलावा और क्या है, 24 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 12, 2 मल्टीप्लाई 12 भी एक फैक्टराइज है, ठीक है। उसके बाद 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 6, ये भी 24 का फैक्टराइजेशन है, ठीक है। Equal to 2 multiply 2 multiply 2 multiply 6, ये भी अगर हम लोग चारों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें फिर से 24 ही मिलेगा, ठीक है। 24 को हम लोग दूसरे वेज में भी फैक्टराइज कर सकते हैं, जैसे कि 24 इक्वल टू 4 मल्टीप्लाई 6, ठीक है, equal to 2 multiply 2 multiply 6 equal to 2 multiply 2 multiply 2 multiply 3। यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं फैक्टराइजेशन दोनों का सेम आ रहा है, मतलब दोनों ही केसेस में सेम आ रहा है। और एक यहाँ पे केस है जहाँ पे हम लोगों को दिखाई दे रहा है 24 इक्वल टू 3 मल्टीप्लाई 8, ठीक है, equal to 3 multiply 2 multiply 2 multiply 2, ठीक है। ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं, ये भी हम लोगों को दिखाई दे रहा है कि सेम है, ठीक है। फैक्टराइज हम लोगों का करने के लिए बहुत उपाय है, लेकिन जो आंसर आएगा लास्ट आंसर फैक्टराइजेशन का वो सेम होगा, ठीक है।
In all the above factorization of 24, यहाँ पे जो 24 का फैक्टराइजेशन किया गया है सब में, we ultimately arrive at only one factorization. हम लोग अंत तक एक ही फैक्टराइजेशन देख पा रहे हैं जो कि है 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3, ठीक है। In this factorization the only factor 2 and 3 are prime numbers. यहाँ पे जो फैक्टराइजेशन कर रहे हैं यहाँ पे 2 और 3 प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है। Such a factorization of a number is called prime factorization. ऐसा फैक्टराइजेशन अगर हम लोग करते हैं तो इसको कहते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन, जहाँ पे सिर्फ प्राइम नंबर ही बचते हैं, ठीक है। Let us check this for the number 36। यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे 36 के लिए, ठीक है। तो पहला एक वे यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो कि है 36 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 18, ठीक है। उसके बाद हम लोग 2 मल्टीप्लाई 18 को फर्दर फैक्टराइज करेंगे। उसके बाद जब तोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 9, ठीक है। उसके बाद फिर से हम लोग जब फैक्टराइज करेंगे 9 का तो हमें मिलेगा 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3, ठीक है। ये मिलेगा हम लोगों को आखिरी में, ठीक है। 36 को और एक वे है, ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं, 3 मल्टीप्लाई 12, ठीक है। उसके बाद 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 4 इक्वल टू हो जाएगा 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2। ये भी हम लोगों को जो पहले वाला मिल रहा था उसके मतलब सेम है, ठीक है। और एक वे वो भी देखते हैं, 4 मल्टीप्लाई 9 वो भी 36 होगा, इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 9, ठीक है। उसको हम लोग और भी तोड़ेंगे छोटे फैक्टर्स में तो मिलेगा 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3, जो कि पहले से सेम है, ठीक है। और एक वे है वो है 6 मल्टीप्लाई 6, वो भी 36 होगा, 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 6 इक्वल टू हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3, ठीक है। ये भी सेम पहले हम लोगों को जो मिला है वही होगा 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3, ठीक है। The prime factorization of 36 is 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3। 36 का प्राइम फैक्टराइजेशन होगा ये 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3, that is the only prime factorization of 36। सिर्फ यही होगा प्राइम फैक्टराइजेशन 36 का, ठीक है। Next, choose a number and write it. यहाँ पे एक नंबर चूज करना है और लिखना है, ठीक है। फैक्टर ट्री, यहाँ पे हम लोगों को फैक्टर के ट्री बनाना है, ठीक है।
Think a factor pair से 90। हम लोगों को यहाँ पे सोचना है एक फैक्टर के पेयर जो कि है 90, ठीक है। तो पहले हम लोग 90 को तोड़ेंगे तो हमें मिलेगा 10 एंड 9, ठीक है। उसके बाद हम लोग 10 को फिर से फर्दर मतलब और भी छोटा भाग में तोड़ेंगे तो हमें मिलेगा 2 और 5, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो राइट साइड में 9 है उसको तोड़ेंगे तो हमें मिलेगा 3 और 3। तो 90 का प्राइम फैक्टर क्या होगा, 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 5, ठीक है। इन चारों को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 90। Next, try this for the numbers. यहाँ पे दो नंबर्स दिया हुआ है 8 और 12, तो हम लोगों को 8 और 12 का फैक्टराइज करना है। तो चलो करते हैं। 8 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 4। देखो ये राइट साइड में नीचे वाला जो है यहाँ पे 8 का और 12 का किया हुआ है और ऊपर में क्या हुआ है 16, 28 और 36 का, ठीक है। तो 8 equal to 2 multiply 4 equal to 2 multiply 2 multiply 2, ये हो जाएगा प्राइम फैक्टराइजेशन 8 का, ठीक है। वैसे ही हम लोग करेंगे 12 का। 12 equal to 2 multiply 6 equal to 2 multiply 2 multiply 3, ये हो जाएगा प्राइम फैक्टराइजेशन 12 का, ठीक है। यहाँ पे बॉक्स में दिया हुआ है try these, write the prime factorization of 16, 28 और 38। ये तीनों का हम लोगों को प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना है। तो चलो देखते हैं। 16 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 8, ठीक है, equal to 2 multiply 2 multiply 4, ठीक है, equal to 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2, मतलब 4 2 मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा 16, ठीक है। उसके बाद है 28, 28 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई 14, ठीक है, equal to 2 multiply 2 multiply 7, ठीक है। 38 का करेंगे तो हमें मिलेगा 2 मल्टीप्लाई 19, यही है आखिरी 38 का यही होगा, ठीक है। नेक्स्ट, चलो अब हम लोग देखेंगे example 7। Find the prime factorization of 980। हम लोगों को 980 का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना है। तो चलो देखते हैं कैसे निकालते हैं।
We proceed as follows, हम लोग ऐसे करके करेंगे, ठीक है। We divide the number 980 by 2, 3, 5, 7 etcetera. हम लोग 980 को डिवाइड करेंगे 2, 3, 5, 7 ये सब नंबर से। In the order repeatedly so long that the quotient is divisible by that number. ये नंबर्स को हम लोग रिपीटेडली यूज़ करेंगे जब तक कि और फर्दर डिवाइड ना हो, ठीक है। Thus the prime factorization of 980, 980 का प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा? 980 को हम लोग पहले 2 देके डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 490। फिर से हम लोग 2 देके डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 245, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख पा रहे हैं कि 3 से डिवाइड नहीं हो रहा है 245 को, इसीलिए हम लोग इसे 5 से डिवाइड कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है 49। उसके बाद हम लोग 7 से डिवाइड कर रहे हैं तो फिर से हम लोगों को मिल रहा है 7। फिर से हम लोग 7 से डिवाइड कर रहे हैं तो हमें मिल रहा है 1, ठीक है। तो प्राइम फैक्टराइजेशन 980 का क्या होगा? 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई 7, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लोग करेंगे एक्सरसाइज 3.5, ठीक है। Number 1, which of the following sentences are true. यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस लिखा हुआ है, कौन सा ट्रू है वो बोलना है और कौन सा फॉल्स है वो भी बोलना है, ठीक है। If a number is divisible by 3 it must be divisible by 9। अगर कोई एक नंबर 3 से डिवाइड होता है तो वो 9 से भी डिवाइड होना चाहिए। जैसे कि हम लोग पकड़ लेते हैं एक एग्जाम्पल 12, ठीक है, वो 3 से डिवाइड होता है लेकिन 9 से डिवाइड नहीं होता है, तो यहाँ पे मस्ट बी डिविजिबल बोला है, मतलब डिवाइड होना चाहिए, तो इसीलिए ये फॉल्स होगा, ठीक है। If a number is divisible by 9 it must be divisible by 3, ये वाला ट्रू होगा। पकड़ लो हम लोग एक नंबर लेते हैं 18 जो कि 9 से डिवाइड हो रहा है, it must be divisible by 3, इसीलिए ये 3 से भी डिवाइड होना चाहिए, तो हाँ ये सही है, इसीलिए ये ट्रू होगा, ठीक है। A number which is divisible by 18 if it is divisible by both 3 and 6, एक नंबर अगर 18 से डिवाइड हो रहा है तो उस नंबर को 3 से और 6 से भी डिवाइड होना पड़ेगा, तो ये फॉल्स है, ये ज़रूरी नहीं है कि 3 और 6 से भी डिवाइड होना ही चाहिए, ठीक है। Next, if a number is divisible by 9 अगर एक नंबर नाइन से डिवाइड हो रहा है एंड टेन बोथ, नाइन और टेन दोनों से डिवाइड हो रहा है, then it must be divisible by ninety, तो फिर वो नंबर नाइन्टी से भी डिवाइड होगा। तो हाँ, ये सही है। तुम लोग कोई भी नंबर लेके ये सब एग्जाम्पल्स ट्राई कर सकते हो, ठीक है। If two numbers are coprime, अगर दो नंबर को प्राइम है, at least one of them must be prime, तो उनमें से कोई भी एक प्राइम होना चाहिए। ये फॉल्स होगा क्योंकि को प्राइम नंबर्स में दोनों ही नंबर प्राइम नंबर होगा, ठीक है। All number which are divisible by four must also be divisible by eight. सारे नंबर्स जो कि फोर से डिवाइड होते हैं वो एट से भी डिवाइड होना चाहिए, तो ये फॉल्स होगा क्योंकि ऐसा नहीं होता, ठीक है। Number G, all numbers which are divisible by eight must also be divisible by four, ये हम लोग बोल सकते हैं, ये ट्रू होगा। सारे नंबर्स जो कि एट से डिवाइड होते हैं वो सारे नंबर्स फोर से भी डिवाइड होना चाहिए, ठीक है। Next number H, if a number exactly divide two numbers separately, अगर एक नंबर दो नंबर्स को एग्जैक्टली डिवाइड कर देता है, मतलब कोई रिमाइंडर नहीं बचता, it must exactly divide their sum, तो फिर वो नंबर दोनों का सम को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। ये हम लोगों ने पढ़ा है तो ये भी ट्रू है। Number I, if a number exactly divides the sum of two numbers it must exactly divides the two numbers separately. अगर कोई एक नंबर दो नंबर्स के सम को डिवाइड करता है तो फिर it must exactly divide the two numbers separately, तो फिर ये भी हमें बोलना पड़ेगा कि दोनों नंबर्स को अलग-अलग भी वो डिवाइड करेगा, वो नंबर डिवाइड करेगा, तो ये फॉल्स होगा। पकड़ लो हम लोग ऐड कर रहे हैं नाइन प्लस फाइव, कितना हो रहा है, नाइन प्लस फाइव हो रहा है फोर्टीन। उसको हम लोग टू से डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन हम लोग टू से सेपरेटली नाइन और फाइव को डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पे जितने सारे स्टेटमेंट्स हैं तुम लोग कुछ नंबर्स लेके ये सब स्टेटमेंट ट्राई कर सकते हो, कौन सा क्या हो रहा है या फिर डिवाइड नहीं हो रहा है या फिर हो रहा है, ये सब तुम लोग देख सकते हो खुद से, ठीक है। और अगर ये सब करने में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो तुम मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे ज्वाइन करके मुझे कुछ भी पूछ सकते हो अगर तुम लोगों का कहीं पे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो, ठीक है।
तो चलो आज हम लोग क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। तुम लोग अगर चाहो तो आई बटन में क्लिक करके मेरा प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियोस एक के बाद एक देख सकते हो, ठीक है। अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करना। लाइक करने से मैं मोटिवेट रहता हूँ तुम लोगों के लिए वीडियो बनाने में, ठीक है। शेयर करना तुम लोगों के सारे दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करना अगर मेरे चैनल पे न्यू हो, और बेल आइकॉन दबा देना ताकि मेरा हर वीडियोस का नोटिफिकेशन तुम लोगों के पास टाइम से आता रहे। Thank you.